लास्ट क्लास में हमने बात की थी प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में और हम पढ़ रहे थे topic correct form of verb. Correct form of verb में प्रेजेंट कंटिन्यूअस हमारा कंप्लीट हो चुका था और जहां तक मेरा विचार है आपने एक्सरसाइज भी की होंगी उसकी, आपके पास रेफरेंस बुक्स वगैरह हैं उनमें से करके देख लिया करो। ओके, नेक्स्ट है आपका प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। देखिए बेटा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ओके, देखिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, परफेक्ट का खुद का मतलब क्या होता है बेटा? पूर्णता। परफेक्ट होती है मतलब पूर्णता प्राप्त कर लेना, ठीक है। जब पूर्णता प्राप्त कर लेता है अर्थात कोई भी कार्य जो कंप्लीट हो चुका है अपने आप में, यानी उसकी कंप्लीट कंप्लीटेशन हो चुका है। जैसे मैं खाना खा चुका हूं, हाँ भाई खा लिया है। मैं पढ़ चुका हूं, मैं क्लास टेंथ पास कर चुका हूं, मोहन जा चुका है, या मैंने तुमसे किताब ली है, दी है, या फिर वह अलवर गया है, या राधा सोई है, जो भी है ये सारे किस में आएंगे बेटा? परफेक्ट टेंस में आते हैं। सिंपल इसकी पहचान आप देख लीजिए, वैसे तो आपको हिंदी आनी चाहिए थोड़ी बहुत, तो इसलिए पहचान तो देख लो। सेंटेंस में क्या आता है बेटा? एक तो ये आते हैं, देखो, चुका है, चुकी है, चुके हैं, या है, ये है, ये हैं, ली है, दी है, ठीक है। अगर किसी भी हिंदी सेंटेंस के एंड में जब आप देखो कि क्या आ रहा है, इनमें से कोई भी शब्द आ रहा है, कोई भी अक्षर आ रहा है, तो कौन सा टेंस होगा बेटा? Present perfect tense. यहां आपको मैं एक चीज क्लियर करना चाहूंगा, ध्यान से देख लेना, बहुत जरूरी है और आपको आनी चाहिए वो चीज। देखो बेटा, तीन टेंस होते हैं। एक होता है अपना प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट, एक होता है अपना पास्ट सिंपल, और एक होता है अपना बेटा पास्ट परफेक्ट।
ठीक है, तीनों को अच्छे से समझना और देखना, इनको एक बार कंपैरिजन कर रहे हैं केवल। अभी आपको आपको पास्ट सिंपल और पास्ट परफेक्ट नहीं पढ़ा रहे हैं, कारण क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट आ रहा है तो इनकी तीनों की तुलना जरूरी है, क्योंकि आप लोग बहुत इंटेलिजेंट हो, मुझे पता है आपको थोड़ा सा भी क्लू मिलते ही और आप उसको तुरंत कार्रवाई करने के चक्कर में रहते हो, इसलिए आपको यहाँ ये क्लियर हो जाना चाहिए कि कौन सा सेंटेंस तो किसका है, प्रेजेंट परफेक्ट का है, कौन सा पास्ट सिंपल का है और कौन, कौन सा पास्ट परफेक्ट का है। ध्यान देना इस चीज को, देखिए। हाँ, प्रेजेंट परफेक्ट मैंने कहा था सेंटेंस के अंत में क्या आता है, चुका है, चुकी है, चुके हैं, ये है, या है, ये हैं, ली है, दी है। मैंने रामायण पढ़ ली है। भाई क्या आ रहा है इसमें, देखो बताओ, बताइए क्या आ रहा है। मैंने रामायण पढ़ ली है। भाई अंत में क्या आ रहा है, ली है आ रहा है, ठीक है, आ ई ए के साथ में है और आता है, यहां ध्यान रखना, आ ई ए के साथ में आ ई ए की ध्वनि और है अगर आता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है। कौन सा होता है बेटा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। और जहां पूर्णता प्राप्त कर ली है, अर्थात पूर्णता कंप्लीटेशन हो चुका है कि नहीं, बताइए, पूर्ण हो चुका है कि नहीं ये कार्य, कि पढ़ ली है, पढ़ चुके हैं, इसका मतलब ऐसे भी तो कह सकते हैं कि मैं रामायण पढ़ चुका हूं, मतलब पढ़ ली है, क्लियर। यानी यहां पर कार्य की पूर्णता दिखाई जा रही है। ओके, क्लियर हुआ। बात करते हैं पास्ट सिंपल की। वह कल जयपुर गया, वह कल जयपुर गया। या फिर इसी सेंटेंस को हम देख लें, मैंने कल रामायण पढ़ ली। ठीक है बेटा, ध्यान दीजिए यहां क्या है, मैंने रामायण पढ़ ली है, क्लियर। कोई समय थोड़ी दे रखा है यहां पर, नहीं दे रहा ना समय, कोई भी समय नहीं दे रहा है, लेकिन यहां पर समय दे रहा है, क्या दे रहा है, कल। क्या दे रहा है बेटा, कल, मतलब बीते हुए कल की बात हो रही है। भाई अगर आने वाला कल होता तो यहां क्या होता, आपको दे के रखता क्या, गागे की दे के रखता, ठीक है। जैसे मैं कल रामायण पढ़ूंगा तो आपकी बात करते हैं किसकी, टुमारो की, लेकिन यहां हम बात कर रहे हैं यस्टरडे की। और वाक्य के अंत में केवल क्या आता है बेटा, यहां तो देखो लिख देता हूं मैं आ ई ए, और इनके साथ में है आता है बेटा, क्या आता है, है, क्या आता है, है। यहां केवल आ ई, ए। यहाँ आपके इसमें क्या नहीं मिलेगा? है नहीं मिलेगा। अर्थात आ, ई, ए के साथ है आता है तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस होता है, और आ, ई, ए अकेला आता है तो पास्ट सिंपल होता है। क्लियर? कोई दिक्कत इसमें? दोनों का डिफरेंस कर सकते हो, कर सकते हो ना। दूसरी बात, यहाँ आपको क्या मिलेगा? समय मिलेगा, कोई भी बीता हुआ समय मिलेगा, हंड्रेड परसेंट दे के रखेगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ? पास्ट सिंपल, और है आ रहा है तो पास्ट, वो सॉरी प्रेजेंट परफेक्ट। ओके, अब बात करते हैं इसकी पास्ट परफेक्ट की। पास्ट परफेक्ट में क्या होता है, ध्यान देना। पास्ट परफेक्ट में आपको क्या करेगा वो, इन आ ई ए के साथ में आ ई ए, ये साउंड्स हैं बेटा, समझते हो ना, साउंड्स हैं, और साउंड्स के साथ में क्या जुड़ा होगा यहाँ पर? था जुड़ा होगा बेटा। क्या जुड़ा हुआ होगा? था। है जुड़ा हुआ है तो प्रेजेंट परफेक्ट है, और था जुड़ा हुआ है तो पास्ट परफेक्ट है। मैं एक चीज तो तुम्हें बता चुका था पहले ही। देखो, जब मैंने शुरुआत की थी करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब की, ध्यान देना, जब करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब की शुरुआत की थी तो हमने क्या बात की थी कि सर है आता है ना वो तो कौन सा टेंस होता है? प्रेजेंट होता है। कौन सा होता है? प्रेजेंट, ठीक है। और अगर था आएगा या फिर आ ई ए की ध्वनि आएंगी तो वो कौन सा होता है बेटा? पास्ट होता है। तो अरे तो तुरंत समझ जाइए, आ ई ए के साथ में था लग रहा हुआ है तो ये पास्ट परफेक्ट होगा। कौन सा होगा? पास्ट परफेक्ट होगा। यानी इन सभी, इनको हटा देता हूं, मान लो मैं है है है, इन सबको मैं हटा देता हूं, ठीक है। इन सबको अगर मैं हटा देता हूं और इनके आगे इनको रिप्लेस करके इनके स्थान पर क्या लगा देता हूं? था। क्या लगा दूं? था। तो टेंस हो जाएगा बेटा आपका पास्ट परफेक्ट। कौन सा हो जाएगा? Past perfect. Clear हुआ? क्लियर हुआ। और अगर मैं इन है को बिल्कुल ही रिप्लेस कर देता हूं और इनके स्थान पर था भी नहीं लगाता हूं, ठीक है, अगर मैं था भी नहीं लगाता हूं, नहीं लगाता हूं था और केवल इनको है को रिप्लेस कर देता हूं तो टेंस हो जाएगा पास्ट सिंपल। और अगर ये हैं तो कौन सा है? Present perfect. Clear? तीनों में अंतर कर सकते हो ना, कोई प्रॉब्लम? संभवतः आपको कोई प्रॉब्लम इनको देख छांटने में, यानी हिंदी का अगर कोई सेंटेंस आ रहा है और उसमें आपसे पूछा जाए कि टेंस कौन सा है सर, तो टेंस आप तुरंत बता देना कि अगर अकेला आई ए की ध्वनि आ रही है तो कौन सा है? पास्ट सिंपल है। अगर आ ई ए के साथ में है आ रहा है तो प्रेजेंट परफेक्ट है, और आ ई ए के साथ में था आ रहा है तो प्रेजेंट सॉरी पास्ट परफेक्ट है। कैसे होगा? जैसे सेंटेंस इसका भी देख लो कैसे आएगा। वह कल, कल नहीं आएगा यहां पर, वह जयपुर पहुँच गया था, ठीक है बेटा, या फिर मैंने रामायण पढ़ ली थी, पढ़ ली थी। पता चल गया क्या अंतर है? फिर बता रहा हूं मैं, एक बार ध्यान से सुन लेना, तीनों में अंतर करना बहुत जरूरी है। जब तक अंतर नहीं करोगे आप मिस्टेक कर सकते हो। मान लो आपसे कोई ट्रांसलेट करवाए किसी भी सेंटेंस को तो आप हंड्रेड परसेंट गड़बड़ करोगे, क्योंकि गड़बड़ कौन करवाते हैं? ये शब्द गड़बड़ करवा देते हैं कई बार ये, क्योंकि अगर ये लगे हुए हैं तो है लगा हुआ है तो प्रेजेंट परफेक्ट, और था लगा हुआ है तो पास्ट परफेक्ट, और अगर नहीं लगा हुआ है कुछ भी कोरा है तो क्या लगाएंगे बेटा? Past simple. Clear हुआ? कोई प्रॉब्लम, कोई भी किसी भी प्रकार की कोई डाउट आपको यहाँ नहीं होना चाहिए, कोई भी प्रॉब्लम, कोई डाउट, कोई संदेह, सुबह कुछ भी नहीं होना चाहिए। ओके, चलिए बात करते हैं हम, ध्यान देना इसकी, किसकी बात कर रहे हैं? इसकी। यहां अपने पास एक चीज होती है बेटा, ध्यान देना, इसमें अपन को क्या दे के रखता है, वो दो हेल्पिंग वर्ब देता है, हैज और हैव। क्या देता है? हैज, have, और इनके साथ में वो देता है मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्या देता है? हैज या हैव या मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। ओके, ध्यान देना इनका प्रयोग कैसे करते हैं। स्ट्रक्चर आपको मैं बता चुका हूं, स्ट्रक्चर याद रखना, सभी का स्ट्रक्चर सेम रहेगा, केवल आपको चेंज क्या करनी है, हेल्पिंग वर्ब और वर्ब। स्ट्रक्चर सेम रहेंगे, आपको कोई प्रॉब्लम उनमें आनी नहीं चाहिए, ठीक है। और फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है किसी स्ट्रक्चर को समझने में तो विदाउट हेजिटेशन कमेंट्स बॉक्स में डालिए, ठीक है, आपकी वहां प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। देखिए हैज और हैव के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म मिलती है, कब कब मिलेगी? जब कंडीशन ये होंगी। अगर कंडीशन ये मिलती है तो आपको क्या करना है, कंडीशन ये होने पे क्या करना है, हैज have के साथ में we third लगानी है। कैसे लगाएंगे बेटा? देखिए इसके लिए भी आप ध्यान से समझ लेना। इसका प्रयोग होता है सिंगुलर थर्ड पर्सन के लिए। किसके लिए? थर्ड पर्सन के लिए। किसके लिए होता है बेटा? सिंगुलर थर्ड पर्सन के लिए इसका प्रयोग होता है। अगर बात की जाए सिंगुलर थर्ड पर्सन के लिए तो किसका प्रयोग किया हमने बेटा? हैज का। किसका प्रयोग किया है? हैज का। और शेष जितने भी अपने पास, यानी जो शेष सब्जेक्ट्स हैं, शेष सब्जेक्ट के साथ किसका प्रयोग करते हैं? हैव का। अब चाहे उसमें कौन-कौन से हो सकते हैं, कौन-कौन से हो सकते हैं भाई?
आई भी होगा, वी भी होगा, यू भी होगा, या फिर प्लूरल में दे भी होंगे। ओके, तो ये सारे अगर आपको मिलते हैं तो उनके साथ किसका प्रयोग करेंगे? हैव का। आपको क्या याद रखना है, सिंपल सी बात है, आपको याद रखना है कि हैज कहाँ प्रयोग होता है? थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ, यानी थर्ड पर्सन आपका कोई है और सिंगुलर है तो वहां पर क्या प्रयोग करेंगे? हैज का प्रयोग करते हैं। बाकी सबके साथ सर किसका प्रयोग करते हैं? हैव का प्रयोग करते हैं। क्लियर? कोई पे, कोई प्रॉब्लम आपको यहां पर है? कोई भी दिक्कत आनी नहीं चाहिए। एक बार फिर से सुन लीजिए, अगर आपके सब्जेक्ट सिंगुलर, इसको भी देख लो एक बार, सिंगुलर थर्ड पर्सन में कौन कौन से होते हैं भाइयों? देखिए ही, सी, प्रोनाउन टेबल याद नहीं है? क्यों? प्रोनाउन टेबल बताई थी ना नरेशन में, नरेशन वाला चैप्टर फिर से देखना, प्रोनाउन टेबल बनवाई है उसको एक बार अगर आप शुरू से भी बात कर रहे हो यहाँ पर तो आपको नरेशन वाली जो वो है, नरेशन वाला टॉपिक है उसके अंदर देखिए प्रोनाउन टेबल बनवाई होगी, उसको चेक करो आप एक बार। सी, इट या फिर कोई भी सिंगुलर नेम। ओके, ये किस में आते हैं बेटा? सिंगुलर थर्ड पर्सन में आते हैं। क्लियर? आपको केवल समझने की जरूरत है, नोट करना चाहो तो नोट भी कर सकते हो। हैज के साथ में क्या करते हैं? Singular third person, third person में कौन कौन से होते हैं? ही, सी, it, name. और शेष के साथ क्या प्रयोग करते हैं? क्या करते हैं? हैव का प्रयोग करते हैं आई, we, you, दे के साथ में। ठीक है, क्लियर? ओके, आगे चलते हैं। आगे हम बात करते हैं, देखिए, हाँ, होता क्या है, जैसे सेंटेंस आपको देखे रखता है, एक दो सेंटेंस की हम देख लेते हैं रचना किस प्रकार के सेंटेंस बनते हैं, कैसे बनते हैं। देखिए, वह दसवीं कक्षा, दसवीं कक्षा उत्तीर्ण कर चुका है। ठीक है भाई, ये सेंटेंस है। ठीक है, आसानी से बना सकते हो आप। बताया था स्ट्रक्चर, सबसे पहले सब्जेक्ट ले लीजिए ही। अब यहां देखना है हमें क्या है बेटा, चुका है, चुकी है, चुके हैं दिया हुआ है, तो कौन सा टेंस होगा? सिंपल सी बात है सर, पढ़ते आ रहे हो शुरू से ही, परफेक्ट टेंस होगा। परफेक्ट कौन सा? Present perfect. मैंने बताया था अभी डिफरेंस बताया था कि आप इसको हटाते हो, मान लो जैसे इसको है को हटाते हैं तो टेंस कौन सा हो जाएगा? पास्ट सिंपल हो जाएगा। अगर था लगा दिया तो सर पास्ट परफेक्ट हो जाएगा। ओके, तो कौन सा है अभी अपने पास है लगा हुआ है, मतलब ये प्रेजेंट की पहचान है और ये क्या है? परफेक्ट की पहचान है। ओके, तो कौन सा हुआ प्रेजेंट परफेक्ट। ही Has passed, we third है ना, we third है ना, ओके देखो passed class tenth, he has passed class tenth. Okay, कोई दिक्कत इसमें आनी नहीं चाहिए, आसानी से बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, वर्ब की बात कर रहे थे अपन, देखो बेटा <coughs> 95% से अबव जो भी हैं, 95% से अबव जितनी भी अपनी वर्ब हैं वो सब कैसी होती हैं, रेगुलर वर्ब्स होती हैं। कौन सी होती हैं बेटा? रेगुलर वर्ब्स होती हैं, जिनमें क्या लगता है, ईडी लगता है, ठीक है सर। और जिनमें नहीं लगता वो केवल 3% वर्ब होती हैं। 3% कितनी? 3%। वो 3% वर्ब आप एक बार पढ़ लिया करो, उनको देख लिया करो, जिससे वो आपके फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म में आप उनकी याद हो जाए, है ना। तो उससे क्या है, आपको इनकी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। आप एक बार देख लिया करो। वैसे देखो जितना आप उनको फेरोगे ना, एक दो बार फेरो, तीन बार फेरो, चार बार फेरो, फेर फेर के आपको सब कुछ याद हो जाएगा, ठीक है। कहते भी तो हैं, करत करत अभ्यास के जड़मति होते सुजान, रसरी आवत जात से पाथर पड़े सिल पर पड़त निशान। यानी जब पानी खींचा जाता है तो देखा करो रस्सी आने जाने से उस पर निशान पड़ जाते हैं, ठीक है। अब तो कोई नहीं खींचता, समरसेबल चली हुई है। हाँ देखिए, देखा आपने, यानी आप कर लोगे इसको, ऐसे सेंटेंस आसानी से बना सकते हो। एक नोट डाल के लिखो बेटा, जो अति महत्वपूर्ण नोट है, ठीक है। उस नोट को इस टेंस के लिए लिख लेना आप, बहुत जरूरी है। नोट में लिखिए, हाँ नोट में लिखो बेटा, सिंस फोर प्लस टाइम के साथ प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज किया जाता है। किया जाता है कि नहीं भाई? सिंस फोर प्लस टाइम जहां आ गया वहां प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग किया जाता है। अभी आपको बता देंगे, यहाँ ये नोट लिखवाया जा रहा है प्रेजेंट परफेक्ट के संदर्भ में, ठीक है, किया जाता है। परंतु यदि वाक्य में निम्न वर्ब हों, निम्न वर्ब्स हों तो Since for plus time के साथ प्रेजेंट परफेक्ट का यूज होगा। ठीक है बेटा, इस नोट को आप ध्यान से उतार लो और बहुत ज़रूरी है। और ये जो वर्ब्स मैं लिखवाने जा रहा हूँ इनको भी अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि ये वर्ब अगर आपको देखो कई बार सेंटेंस ऐसा मिल जाता है, ध्यान देना, जैसे सेंटेंस ऐसे आ गया, I this movie since 19 या फिर 19 मतलब बेटा 2015, और यहाँ मैंने दिया है सी। ठीक है, ठीक है, ध्यान देना। अब ये दिया हुआ है सी दी हुई है, ये वर्ब क्या दी, क्या दी हुई है, सी दी हुई है वर्ब बेटा। तो वर्ब अगर सी दी हुई है यहाँ पर और ये सिंस फोर प्लस टाइम दिया हुआ है, तब आप सिंस फोर प्लस टाइम देख करके ऐसा मत सोचना कि क्या आ जाए कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस आएगा। क्या आएगा? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस आएगा, ऐसा नहीं है। इस स्थिति में तो यहाँ पर क्या आएगा, देखो इस स्थिति में यहाँ पर हम क्या भरेंगे, हैव के साथ में third form. I have seen this movie since 2015। ठीक है, तो ये कुछ वर्ब्स हैं जो मैं आपको यहाँ लिखवा रहा हूँ, जिनको आपको देखना है, यानी जिनके साथ में आप हमेशा क्या प्रयोग करेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का प्रयोग करेंगे। ओके, इनको तो उतारो आप, एक बार नोट कर लो इनको तो बेटा, है ना, और आगे हम वर्ब लिखवा रहा हूं मैं, उनको देखते चलो। ठीक है, देखिए बेटा, सी, फील, स्मेल, ठीक है, और लिखो want, hope, want, hope, desire, wish, love, like, Desire, wish, love, like, है ना। सी का क्या हो जाएगा? See saw, third form seen. Feel का क्या होगा? फील, फेल्ट, फेल्ट, ठीक है, फेल्ट। स्मेल का स्मेल्ट, स्मेल्ट, है ना। वांट का वांटेड। होप का क्या हो जाएगा? होप्ड, होप्ड, ठीक है। डिजायर्ड, विश्ड, लव्ड, लाइक्ड, ठीक है बेटा, इनको नोट करो आप और बताते हैं। देखो ये वर्ब स्टेटिक वर्ब्स होती हैं बेटा, कौन सी होती हैं? स्टेटिक वर्ब्स होती हैं, जिनमें क्या है कि ये कंटिन्यूअस में कम ही प्रयोग होती हैं, कोई स्पेसिफिक कंडीशन में ही प्रयोग होती है, नहीं तो इनका प्रयोग कंटिन्यूअस में नहीं किया जाता। ओके, और देखो जैसे बी की भी हो सकती है, बी वाज वर और बीन, बी वाज और वर, थर्ड फॉर्म होती है बीन, ठीक है बेटा, आदि। ईटीसी लगा लेना, एक बार इनको नोट करो बेटा जल्दी से, है ना। हाँ बेटा नोट कर लेना आप लोग पोज करके। देखिए अब एग्जाम्पल देखते हैं इसके हम एक दो। देखो ही blank this insult सिंस, और यहाँ पर मैंने दिया है बेटा फील। अब आप लोग तुरंत देखोगे कि sir since four plus time दिया हुआ है, सिंस फोर प्लस टाइम के साथ तो हम तुरंत क्या लगाते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग करते हैं। अगर कोई भी एडवर्ब ऑफ टाइम पास्ट की नहीं दी हुई है तो ठीक है, पास्ट की एडवर्ब ऑफ टाइम देता तो फिर तो क्या करते, पास्ट परफेक्ट का प्रयोग करते। अगर फील होता तो क्या होता, फील होता तो। तो अभी हम क्या लगाएँगे बेटा, यहाँ पर देखो मैंने कहा था आपसे कि अगर फील वर्ब्स है, वहाँ पर फील है दी हुई है, स्टेटिक वर्ब्स हैं जो मैंने इंडेफिनिट में भी आपको लिखवा चुका हूँ, शायद कंटिन्यूअस में भी लिखवा चुका हूँ, इनका कंटिन्यूअस में प्रयोग नहीं हो सकता, केवल स्पेसिफिक कंडीशन को छोड़ करके। तो यहाँ पर क्या है देखो, ही सिंगुलर है, सिंगुलर है बेटा और थर्ड पर्सन है, तो क्या लगाएँगे सर, हैज के साथ में थर्ड फॉर्म क्या लगाएँगे, felt. He has felt this insult since 2012। Okay, समझ आया? यानी जो वर्ब्स हैं वो वर्ब्स कंटिन्यूअस में प्रयोग नहीं होती हैं, केवल स्पेसिफिक कंडीशन को छोड़ करके। और देखो, they blank their stepson for two years, for two years. ठीक है भाई, अब यहाँ पर मैंने दिया है केयर, क्या दिया है, केयर। केयर भी स्टेटिक वर्ब है और यहाँ पर क्या आएगा बेटा, ध्यान देना, केयर के लिए भी क्या लगाएँगे, परफेक्ट परफेक्ट प्रेजेंट। ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का प्रयोग करेंगे और क्या आएगा, दे। कैसा है बेटा, प्लूरल है ना, हैज का प्रयोग किसके साथ करते हैं, केवल सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ। और यहाँ पर क्या है अपने पास, प्लूरल है, किस किसका प्रयोग करेंगे, हैव का, और हैव के साथ केयर्ड, क्या लगाएँगे, cared. They have cared their stepson for two years, यानी वो अपने स्टेपसन क्या होता है, स्टेप मदर भी तो होता है, सौतेला। ठीक है, ओके, देखो हो गया क्लियर, कोई दिक्कत इसमें आनी चाहिए नहीं आनी चाहिए संभवतः आपको। और फिर भी कोई दिक्कत आती है किसी वर्ब, कोई वर्ब ऐसी लग रही है आपको, तो आप बिल्कुल बेझिझक अपनी प्रॉब्लम नोट कीजिए।
हाँ एक नोट और डालिए बेटा, देखिए नोट में क्या लिखना है आपको, this, that, it plus is, was. Okay, देखो क्या करना है, this, that, it, इनके साथ में क्या जुड़ा हुआ हो, is, was, या और इनके साथ में क्या जुड़ा हुआ हो, देखो द फर्स्ट, सेकंड, लास्ट भी हो सकता है और बेस्ट भी हो सकता है और वर्स्ट भी हो सकता है, ईटीसी। अगर ये जुड़े हुए हों, ठीक है बेटा, ये जुड़े हुए हों किसी भी सेंटेंस में, किसी वाक्य में दिए गए हों, तो अगले वाक्य में करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब के रूप में रूप में सॉरी परफेक्ट टेंस का प्रयोग किया जाएगा। आप ऐसे लिखिए, परफेक्ट टेंस का यूज किया जाएगा। अब देखिए क्या होगा, ये आपको ऐसी कंडीशन अगर किसी भी सेंटेंस में मिलती है, ठीक है, और उससे अगले वाले सेंटेंस में आपसे क्या पूछी जा रही है, करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब पूछी जाए, तो आपको क्या भरना है भाई, उसमें वहाँ, वहाँ पर परफेक्ट टेंस का प्रयोग करना होगा। फिल इन the blanks किस चीज से भरनी होगी, परफेक्ट टेंस से भरनी होगी। देखिए सेंटेंस कैसा आएगा आपको, देखो, this is the best movie, this is the best movie I और मैंने यहाँ पर दिया है एवर सी। क्या दिया है बेटा? ये दिया है, देखो this is the best movie. अब कंडीशन आपको देखनी है, मैंने जो कंडीशन दी है ना यहाँ पर, इसको देखना अच्छे से एक बार। कौन सी कौन सी चीज ले ली है मैंने? इन तीनों में से एक चीज ले ली, दिस ले लिया बेटा। इन दोनों में से एक चीज ले ली, इज ले ली, और इनमें से क्या ले लिया मैंने? दा ले लिया, और ये बेस्ट ले लिया। इनमें से सब में से एक चीज तो लेनी है ना, सारा का सारा थोड़ी उठा के रखना है। ऐसा मत सोचना कि ये सारा का सारा उठा के रख दूंगा मैं, ऐसा नहीं है। आपको क्या करना है, इन तीनों में से this that it में से एक लेना है, कोई सा भी एक आ सकता है, ठीक है, इस इन दोनों में से एक आ सकता है। अब एक बात ध्यान देना, यूं कहोगे सर यहाँ पर सिंगुलर ही क्यों आया? तो मेरे भाइयों ये सुपरलेटिव डिग्री और ये चीज़ सिंगुलर ही होती है, ये जो बेस्ट होगा वो एक ही होगा, ये नहीं है कि सारे के सारे बेस्ट हो जाएंगे, बहुवचन नहीं होगा कभी भी। या तो बेस्ट एक टीम होगी या एक ही होगा जो भी होगा, या फिर कोई पर्सन होगा जो बेस्ट होगा। ओके, तो इसलिए मैंने क्या लिया है यहाँ, सिंगुलर ही लिया है, ठीक है। तो क्या आया, this is the best movie I, I है ये आई, ऐसा मत समझना कि पता नहीं क्या बना दिया ऊट पटांग, आई है आई, है ना। इसके बाद अब देखिए आपको देखना है, मैंने बताया था बेटा आपको कि आपको क्या करना है, आई के साथ में हैव का प्रयोग करना है। क्यों करना है सर? क्योंकि हैज का प्रयोग हम केवल कब करते हैं, थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ हैज का प्रयोग करते हैं। यहां पर आई क्या है, फर्स्ट पर्सन है, ठीक है बेटा। तो क्या लगाया मैंने, I have ever, और थर्ड फॉर्म इसकी क्या होगी, सी की भाइयों, सीन। कोई दिक्कत? संभवतः आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए। एक एग्जाम्पल और देख लो, जिसको हम क्या लेते हैं, पास्ट टेंस से ले लेते हैं। देखो, that was my first, that was my first time या फर्स्ट चांस, ठीक है। चांस माने जानते हो ना, अवसर होता है, और टाइम मतलब पहला समय। That was my first time I Khalistan by her. अब मैंने यहां पर दिया है बेटा गो, क्या दिया है, गो दिया है। अब बताइए भाई क्या भरोगे, तुरंत दिमाग लगाओगे अरे सर कितना सरल है, क्या भरेंगे, have gone. क्या भरेंगे, have gone. और तुमने have gone भरा और किसी ने वो कॉपी चेक की और यूं काट देगा ऐसे। कैसे काट देगा, ऐसे, और आपको कितना मिलेगा वहां, अंडा मिलेगा, ठीक है। यहां देखिए भाई, यहां मैंने क्या दिया है, इज दिया है। क्या दिया है, इज, इसलिए प्रेजेंट परफेक्ट भरा है। यहां पर मैं क्या दे रहा हूं, वाज दे रहा हूं, और वाज के साथ में क्या भरेंगे भाई, हैड गॉन भरेंगे। ओके, कोई दिक्कत? अब समझ आया, क्योंकि यहां पर वाज दिया है तो पास्ट परफेक्ट और यहां पर हमने इज दिया है तो प्रेजेंट परफेक्ट। कोई दिक्कत इस रूल में? देख लो, इसमें भी देख लो हमने क्या लिया है, यहां क्या आया है, मैंने क्या चुना है इसमें से, देखो इसमें से मैंने दैट लिया, दैट आया, इसमें से मैंने वाज लिया, वाज आया, और यहां पर मैंने क्या लिया है, फर्स्ट, फर्स्ट आया, ठीक है। तो और उसके लिए मैंने क्या किया, फिर अगले वाले सेंटेंस में परफेक्ट टेंस का यूज किया है। क्लियर? यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम बताइए? संभवतः आपको कोई प्रॉब्लम इन रूल्स में आनी नहीं चाहिए। और शेष जो होगा, देखिए और भी कुछ रूल्स हैं जिनको हम अभी अगली क्लास में करेंगे बेटा। ओके, और आप रेगुलर क्लास लीजिए और हमारे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। Okay, thank you.